गुजरात चुनाव से इस वक्त बड़ी खबर आ रही है, जो कांग्रेस के लिए बड़ी राहत की खबर है तो वहीं बीजेपी के लिए एक सिर दर्द है। लंबी खिंचातान के बाद और कांग्रेस से कई दौर की बैठक के बाद हार्दिक पटेल ने कांग्रेस को समर्थन का ऐलान कर दिया है। इसके साथ ही यह बात भी सामने आ गई है कि पाटीदार आंदोलन समिति के कई नेता कांग्रेस के टिकट पर विधानसभा का चुनाव लड़ सकते हैं। हार्दिक पटेल से बातचीत के बाद ललित वसोया ने पाटीदार आंदोलन समिति के संयोजक पद से इस्तीफा दे दिया है। ललित कांग्रेस के टिकट पर धोराजी विधानसभा से चुनाव लड़ेंगे। हालांकि अभी पूरी तरह से साफ नहीं है कि हार्दिक पटेल ने किन किन शर्तों पर कांग्रेस को समर्थन का ऐलान किया है। गुजरात चुनाव में कांग्रेस के लिए हार्दिक का यह औपचारिक ऐलान मनोवैज्ञानिक बढ़त माना जा रहा है। हालांकि यह ऐलान हार्दिक पटेल ने खुद सामने आकर नहीं किया है, लेकिन पाटीदार आंदोलन समिति के संयोजक ललित वसोया ने पद से इस्तीफा देकर कांग्रेस से चुनाव लड़ने की बात कही है। मतलब साफ है कि हार्दिक ने परोक्ष रूप से कांग्रेस का समर्थन कर दिया है। आपको बता दें कि गुजरात में दो चरणों में 9 दिसंबर और 14 दिसंबर को मतदान होंगे। मतगणना 18 दिसंबर को होगी। माना जाता है कि पाटीदारों से बात नहीं बनने की वजह से कांग्रेस अपने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी करने में देरी कर रही है, लेकिन अब जो संकेत मिल रहे हैं उससे साफ है कि अब कांग्रेस के लिए टिकट का ऐलान करना आसान हो गया है। वैसे भी टिकट के ऐलान करने में बहुत थोड़ा वक्त बचा हुआ है। गुजरात में पहले चरण के मतदान के लिए नामांकन भरने की अंतिम तिथि 21 नवंबर है। कांग्रेस ने अब तक अपने एक भी उम्मीदवार के नाम का ऐलान नहीं किया है, जबकि बीजेपी एक सौ बयासी में से 106 उम्मीदवारों के नाम का ऐलान कर चुकी है। हार्दिक पटेल गुजरात में पाटीदार आंदोलन के बड़े युवा नेता हैं। पाटीदार समुदाय ओबीसी श्रेणी के तहत सरकारी नौकरी और शिक्षा के आरक्षण चाहते हैं। हार्दिक पटेल का जन्म 20 जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे में चंदन नगरी गुजरात में हुआ था। हार्दिक पटेल साल 2011 में सरदार पटेल समूह से जुड़े थे। इसके बाद हार्दिक ने साल 2015 में पाटीदार अमानत आंदोलन समिति का निर्माण किया था, जिसका लक्ष्य अन्य पिछड़ा वर्ग में शामिल होना था।